नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कुलदीप, आप देख रहे हैं tech bantoo चैनल को। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि आप वृद्धावस्था पेंशन के लिए घर से ऑनलाइन अप्लाई किस तरीके से कर सकते हैं। दोस्तों इसका एक प्रोसेस और होता है, वो होता है ऑफलाइन। अगर आप चाहें तो इसे ऑफलाइन अप्लाई भी कर सकते हैं। उसके लिए दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं आवेदन का प्रारूप लिखा हुआ है, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो चलिए देखिए मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ और आपको इसमें आगे का प्रोसेस बताता हूँ। यहाँ पे डाउनलोड के लिए आएगा, आपको डाउनलोड कर लेना है। इस तरीके का फॉर्म आ जाएगा आपके सामने, आपको इसे पूरा भर देना है और अपने ब्लॉक स्तर पर इसे जमा कर देना है। जैसे ही आप इसे जमा कर देंगे तो आपकी पेंशन आने लगेगी। दोस्तों उसके बाद एक ऑनलाइन का प्रोसेस होता है जिसे आप घर बैठे ही कर सकते हैं। उसके लिए आप किस तरीके से इस प्रोसेस को करेंगे, किस तरीके से आप अपने फॉर्म को ऑनलाइन अप्लाई करेंगे, उसके लिए इस वीडियो को कंप्लीट देखें। आज मैं आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको गूगल ओपन करना है, इस पर टाइप करना है एस एस पी वाई। जैसे ही आप S S P Y type करेंगे इस तरीके की एक वेबसाइट आएगी, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑनलाइन आवेदन करें लिखा हुआ आ रहा है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आप नीचे देख सकते हैं लिखा हुआ है ऑनलाइन आवेदन करें, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं न्यू एंट्री फॉर्म और नीचे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है edit save form final submit. जब आप फॉर्म भर देंगे उसके बाद फाइनल सबमिट करेंगे, इसके लिए ये सेकेंड ऑप्शन है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको न्यू एंट्री फॉर्म पे क्लिक कर देना है। अगर आप पहली बार आवेदन कर रहे हैं तो आपको न्यू एंट्री फॉर्म पे क्लिक कर देना है। तो चलिए मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया। इसके बाद इस तरीके का ये फॉर्म ओपन हो जाएगा। आप देख सकते हैं ये पूरा फॉर्म ओपन हो चुका है। अब आपको इसे किस तरीके से भरना है वो जान लीजिए। सबसे पहले आपको अपना ज़िला सिलेक्ट करना है, जो भी आपका ज़िला हो उसे आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लें। तो चलिए यहाँ पर मैं ज़िला सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद निवासी नगरी हैं या ग्रामीण हैं, अगर आप शहर में रहते हैं तो नगरी और गाँव में रहते हैं तो ग्रामीण सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर ग्रामीण सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी तहसील सिलेक्ट कर लेनी है, जो भी आपकी तहसील हो उसे आप यहाँ से सिलेक्ट कर लें। तो चलिए मैंने तहसील भी सिलेक्ट कर ली। उसके बाद ग्रामीण विवरण, अब आपको अपना गांव का ब्लॉक सिलेक्ट करना है, ग्राम पंचायत सिलेक्ट करनी है, उसके बाद गांव सिलेक्ट करना है, जो भी आपका गांव हो, और न्याय पंचायत कौन सी है वो भी आप भर सकते हैं, ऑप्शनल है, नहीं तो आप इसे खाली भी छोड़ सकते हैं। और नीचे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है यहाँ पर डाकघर।
आपको यहाँ पर डाकघर भी भर देना है। उसके बाद आवेदक का नाम, जो भी आवेदक का नाम है, जिसका भी आप फॉर्म भर रहे हैं उसका नाम यहाँ पर डालना है। तो उसके बाद यहाँ पर लिंक डालना है, स्त्री पुरुष कौन सा है वो भी आपको यहाँ पर सेकंड नंबर पे भर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर ये भी मेल फीमेल भर देता हूँ। दोस्तों उसके बाद यहाँ पर आता है पिता का नाम, आपको पिता का नाम यहाँ पर भर देना है। तो चलिए यहाँ पर मैं पिता का नाम भी भर देता हूँ, उसके बाद आगे बताता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा है मकान नंबर, मकान नंबर आप डाल सकते हैं, गली नंबर आप डाल सकते हैं, लोकलिटी डाल सकते हैं और उसके बाद पिन कोड डालना है पड़ेगा। तो इसको आप खाली भी छोड़ सकते हैं, आप अपना गांव का नाम ही डाल सकते हैं अगर आप डालना चाहें तो। तो चलिए यहाँ पर मैं फटाफट से भर देता हूँ, पिन कोड भी डाल देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा पता, अब यहाँ पर आपको पूरा पता डालना है। उसके बाद आप देख सकते हैं लिखा हुआ है अपलोड रंगीन पासपोर्ट आकार फ़ोटो। यहाँ पर दोस्तों ध्यान रखें आपकी फ़ोटो 20 के बी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, आपको वही सिलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद यहाँ पर आपको श्रेणी जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, जिस भी श्रेणी से आप आते हैं आपको अपनी श्रेणी चुन लेनी है। और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं उप श्रेणी आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, नहीं तो आप इसे खाली भी छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी जन्म तिथि डालनी पड़ेगी। अगर आप अपना आधार कार्ड इसमें दे रहे हैं तो जो भी आपके आधार कार्ड में डेट ऑफ बर्थ है उसे आप यहाँ पर डाल देंगे। तो चलिए यहाँ पर मैं डेट ऑफ बर्थ को भी डाल देता हूँ। उसके बाद आपको आगे का प्रोसेस बताता हूँ। यहाँ पर मैं डेट ऑफ बर्थ जो भी जन्म तिथि है उसे भर देता हूँ। और दोस्तों ध्यान रहे जो आधार कार्ड में जन्म तिथि लिखी हुई है वही जन्म तिथि आपको यहाँ पर डालनी पड़ेगी। अगर आप दूसरी जन्म तिथि डाल देते हैं तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है जो आपके आधार कार्ड में डेट ऑफ बर्थ है उसी को यहाँ पर भरना है। तो चलिए मैं इसको भी भर देता हूँ। उसके बाद अपलोड जन्मतिथि प्रमाण पत्र या आयु प्रमाण पत्र, अब आपको यहाँ पर आधार कार्ड लगा देना है या आप दूसरा कोई आयु प्रमाण पत्र लगा दे सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर आपको पहचान प्रमाण पत्र के लिए वोटर कार्ड, राशन कार्ड जो भी आप लगाना चाहें उसे लगा सकते हैं। प्रमाण पत्र संख्या आपको लिखनी पड़ेगी तो उसको भी मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। उसके बाद अपलोड पहचान पत्र यहाँ पर अपलोड कर देना है उसको, जिसे आप यहाँ पर पहचान पत्र अपना जो भी आपने दिया है उसको आप फ़ोटोकॉपी यहाँ पर अपलोड कर देनी है। अब यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल के आगे बढ़ जाना है। बैंक का नाम, बैंक का विवरण यहाँ पर दे रखा है तो यहाँ पर आपको बैंक का नाम डालना है। पहले जिस भी बैंक में आपका अकाउंट हो उसका नाम यहाँ पर आपको भर देना है। तो चलिए यहाँ पर मैंने नाम भर दिया। उसके बाद बैंक शाखा का नाम, कौन सी जगह पे वो बैंक है, वहाँ उस शाखा का नाम भी आपको भर देना है। उसके बाद आप देख सकते हैं खाता संख्या लिखा हुआ आ रहा है, आपको खाता संख्या डालनी है और बैंक पासबुक की एक फ़ोटो अपलोड कर देनी है। चलिए यहाँ से मैंने फ़ोटो भी अपलोड कर दी। उसके बाद आय का विवरण, तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं परिवार की वार्षिक आय यहाँ पर मैंने पच्चीस हज़ार रुपये डाल दी है। उसके बाद अगर आपके पास आय प्रमाण पत्र है तो उसकी क्रमांक संख्या यहाँ पर आपको डालनी पड़ेगी। अगर आपके पास आय प्रमाण पत्र नहीं है तो आप बीपीएल सूची 2002 में अगर आपका नाम है तो उस संख्या को भी आप यहाँ पर डाल सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैं डाल देता हूँ। और दोस्तों यहाँ पर मेरे पास आय प्रमाण पत्र है तो मैं यहाँ पर आय प्रमाण पत्र संख्या क्रमांक भर देता हूँ। तो चलिए यहाँ पर मैं आय प्रमाण पत्र क्रमांक भर देता हूँ और फिर आगे का प्रोसेस आपको बताता हूँ। अगर आपके पास नहीं है तो आप 2002 की बीपीएल सूची देख लें, उसमें अगर आपका नाम है तो आप उसे भी भरकर काम चला सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं इसका एक फ़ोटोकॉपी भी अपलोड कर देता हूँ। और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कैप्चर। अब नीचे जो आपको कैप्चर दिखाई देगा उसे आपको भर लेना है। यहाँ पर एक बार फिर से फॉर्म को चेक कर लेना है। कैप्चर भरने के बाद इसे फाइनल सबमिट कर देना है। तो दोस्तों ये फाइनल सबमिट अभी नहीं हुआ है, ये सिर्फ पंजीकरण हो चुका है और यहाँ पर पंजीकरण संख्या आप देख सकते हैं लिखी हुई आ गई है। आप इसको प्रिंट करके रख सकते हैं दोस्तों और इस पंजीकरण संख्या को आपको कॉपी कर लेना है। आप इसे नोट भी कर सकते हैं नोटबुक में। उसके बाद प्रिंट सेव फॉर्म पे क्लिक कर देना है। उसके बाद इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं आवेदन पत्र संशोधन के लिए खुला हुआ है। जिला समाज कल्याण अधिकारी को भेजने के लिए फाइनल सबमिट करना आवश्यक है। तो दोस्तों अभी तक ये फॉर्म फाइनल सबमिट नहीं हुआ है। फाइनल सबमिट किस तरीके से करेंगे उसके लिए मैं आगे आपको बताऊंगा। आप दोस्तों यहाँ पर आप एक बार देख सकते हैं कहीं आपका फॉर्म कहीं कुछ भी गलत तो नहीं हुआ है। अगर आपके फॉर्म में कोई भी गलती नहीं हुई है तो आपको इसे फाइनल सबमिट कर देना है। इसके लिए आपको दोस्तों यहाँ से बैक चले आना है, इस पेज पर आना है, फिर से आपको ऑनलाइन आवेदन करें पे क्लिक करना है। उसके बाद edit save form final submit आप देख सकते हैं लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। स्कीम चुने पे आपको वृद्धावस्था पेंशन सेलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद आपको अपना जनपद भी सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए यहाँ वृद्धावस्था पेंशन मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर अपना जनपद भी सिलेक्ट कर लेता हूँ और आपको रजिस्ट्रेशन नंबर जो आपको मिला था वो डाल के यहाँ पर ये कैप्चर कोड भर देना है। तो चलिए यहाँ पर कैप्चर कोड को भी मैं भर देता हूँ। उसके बाद आपको सर्च पे क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप सर्च पे क्लिक करेंगे इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा, आपका फॉर्म पूरा भरा हुआ आपके सामने आ जाएगा।
आपको यहाँ पर जो भी भरा हुआ नहीं है उसे भर लेना है। और दोस्तों यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं ये जो कैप्चर दिखाई दे रहा है, आपको इस कैप्चर को बॉक्स में भर के फाइनल सबमिट कर देना है। दोस्तों अगर आपके फॉर्म में कुछ भी गड़बड़ है तो आपको इसे अपडेट कर लेना है, अन्यथा आपको फाइनल सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो चलिए यहाँ पर मैं फाइनल सबमिट पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद इस तरीके का इंटरफेस आएगा। वृद्धावस्था पेंशन पंजीकरण फॉर्म सफलतापूर्वक भरा जा चुका है। और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है application forward to B D O S D M. तो दोस्तों इस तरीके से आपको भी अपना फॉर्म भर लेना है और फाइनल सबमिट कर देना है। अब दोस्तों आपको थोड़ा वेट करना है, आपका फॉर्म सफलतापूर्वक भर पड़ चुका है। अब आपको वृद्धावस्था पेंशन की जो भी पेंशन होती है वो मिलने लगेगी। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ऐसी ही टेक्निकल न्यूज़ आपको सबसे पहले मिलेगी, तो इसलिए आपको नीचे रेड कलर का जो सब्सक्राइब बटन आ रहा है आपको उसे दबाना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।